दोस्तो अगर आपने कभी हवाईजाज में सफर किया हो तो आपको पता ही होगा कि आप किसी भी तरह की लिक्वीड जैसे पानी आदी की बोतल को नहीं ले जा सकते अगर आपको पानी ले जाना है तो आपको चेकिंग के बाद एरपोर्ट से ही पानी की बोतल को परचेज करना होगा तो दोस्तो ऐसा क्यों होता है इस वीडियो में हम यही जानेंगे उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें चलिए शुरू करते हैं दोस्तो हवाईजाज में सफर करते समय आप अपने घर से किसी भी तरह का लिक्विड यहां तक की पानी की बोतल भी नहीं ले जा सकते ऐसा नहीं है कि हवाईजाज में पानी ले जाना मना है बलकि आप पानी बाहर से नहीं ले जा सकते अगर आपको पानी ले जाना है तो आपको एरपोर्ट से ही खरीदना होगा तो दोस्तो आप सोच रहे होंगे कि अजीब जबर्दस्ती है पैसा बनाने के बढ़िया तरीके हैं तो दोस्तो ऐसा कुछ भी नहीं है इसके पीछे एक सुरक्षा कारण है जि हाँ दोस्तो आज कल कुछ सिर्फरे लोगों ने कुछ ऐसे भी केमिकल बना लिए हैं जो दिखने में बिलकुल पानी की तरह लगते हैं लेकिन ये केमिकल हाई प्रेशर में जाने पर बम की तरह फट भी सकते हैं और एरोपलेन में सवार लोगों की जान को खत्रा बन सकता है और ये केमिकल दिखने में बिलकुल पानी जैसे लगते हैं और बिना केमिकल टेस्ट किए पानी और इन में डिफरेंस करना बहुत मुश्किल होता है खासकर एरपोर्ट चेकिंग के दोरान तो बिलकुल भी नहीं तो इसी सिक्योर्टी मिजर की वज़े से जाधतर देशों ने बाहर से किसी भी लिक्विड को जहाज के अंदर ले जाने पर पावंदी लगा दिया है तो दोस्तों उमीद है आपको ये जानकर ये अच्छी लगी होगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सेर जरूर करें जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए आग्या दें जय हिन जय भारत